यदि आप पोस्ट ऑफिस में खाता खोलना चाहते हो तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से पोस्ट ऑफिस में खाता कैसे खोल सकते हैं। और दोस्तों, पोस्ट ऑफिस में यदि आप पैसे जमा करते हैं तो वो काफ़ी सेफ़ रहते हैं, इसलिए आपका पोस्ट ऑफिस में Bank account होना ज़रूरी है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि पोस्ट ऑफिस में अपना अकाउंट कैसे खोलते हैं। तो चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है IPPB mobile. इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है, तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है ओपन योर अकाउंट नाउ. इसके बाद यहाँ पर आप लैंग्वेज भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट है, आप हिंदी चाहो तो हिंदी भी यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ ओपन योर अकाउंट नाउ. इसके बाद में आपको मोबाइल नंबर डालना होगा और यहाँ पर अपना पैन नंबर डालना होगा, पैन कार्ड नंबर, और इसके बाद में आपको कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आपने जो भी अपना मोबाइल नंबर डाला होगा उस पर एक ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ डालना होगा और ओटीपी डालने के बाद में आपको सबमिट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी आधार डिटेल देनी होगी। यहाँ पर आपको आधार नंबर पर सिलेक्ट करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है और इसके नीचे एक और बार आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। आधार नंबर डालने के बाद में आपको यहाँ पर राइट पर क्लिक कर देना है और इसके बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में आधार कार्ड से जो भी नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आया होगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर कर सबमिट करना होगा।
अब इसके बाद में यहाँ पर कुछ फॉर्म दिए गए हैं, इन सबको आपको भरना होगा। सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद में आपको यहाँ पर मदर्स मेडन नेम, मतलब शादी से पहले जो खाता धारक है उसकी माता का नाम क्या था वो डालना होगा। इसके बाद यहाँ पर हस्बैंड और वाइफ नेम में से आपको एक डालना होगा। हस्बैंड वाइफ नेम ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हो। और इसके बाद फादर्स नेम डालना है और यदि कोई ईमेल आईडी है वो आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर वो नेम आ जाएगा जो आपका आधार कार्ड पर है और ये नेम वो है जो आपका पैन कार्ड पर है। सभी डिटेल फिल करने के बाद में आपको यहाँ सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में यहाँ पर हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन का फॉर्म भर चुके हैं। अब यहाँ पर पैन एंड कम्युनिकेशन एड्रेस पर क्लिक करना है। हमारा एड्रेस आ चुका है क्योंकि हमने अपना आधार नंबर डाला था। दोस्तों, यदि आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा। इसके बाद में आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में यहाँ पर आपको नॉमिनी डिटेल डालनी होगी। नॉमिनी डिटेल में आप जिसको भी यहाँ पर नॉमिनी बनाना चाहो आप बना सकते हैं। यदि आप अभी नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर नो पर क्लिक कर सकते हैं। नॉमिनी का मतलब क्या होता है मैं आपको ये बता देता हूँ। आप नॉमिनी घर के किसी भी सदस्य को बना सकते हैं। नॉमिनी का मतलब होता है कि यदि खाता धारक की डेथ हो जाती है तो इसके बाद जो पैसा है वो जो नॉमिनी ऐड किया था उसे मिल जाएगा। तो मैं नॉमिनी बाद में ऐड कर लूँगा, इसलिए मैंने नो पर क्लिक कर दिया है। और इसके बाद में आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी होगी आपको। अब यहाँ पर आपको नेशनलिटी इंडियन सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर मैरिटल स्टेटस में आपको मैरिड और अनमेरिड यहाँ पर सेलेक्ट करना है। मैरिड है, अनमेरिड है, जो भी स्टेटस है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मैरिड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में ऑक्यूपेशन टाइप में आप क्या हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यदि इसमें से आप कुछ नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में आपको अपनी साल की इनकम यहाँ पर फिल करनी होगी, आप साल में कितना कमा लेते हैं। अब इसके बाद में एजुकेशन लेवल में आपका एजुकेशन लेवल क्या है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपका एजुकेशन लेवल टेंथ से भी नीचे है तो, तो आप बिलो मैट्रिकुलेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन हैं, आप हैं तो यस कर सकते हैं, यदि नहीं है तो नो कर सकते हैं। इसके बाद में आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में आपको अकाउंट इंफॉर्मेशन का फॉर्म भरना होगा। आपको अकाउंट स्टेटमेंट की आवश्यकता है या नहीं है, आप यस नो कर सकते हैं। इसके बाद में mode of account statement delivery, यहाँ पर दो ऑप्शन हैं, ऑनलाइन और पोस्टल। यदि आप पोस्टल पर क्लिक करते हैं तो आपको पोस्ट के द्वारा आपकी अकाउंट स्टेटमेंट आपके घर पर ही भेज दी जाएगी। और यदि आप ऑनलाइन सेलेक्ट करते हैं तो आपको आपकी अकाउंट स्टेटमेंट आपके ईमेल पर भेज दी जाएगी, यदि आपने ईमेल डाला होगा तो। तो मैं ऑनलाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। Receive DBT in IPPB account, यदि आप सब्सिडी इसी अकाउंट में पाना चाहते हो, यदि कोई आपकी सब्सिडी आती है और आप चाहते हो कि सब्सिडी इसी अकाउंट में आए तो आप यहाँ यस कर सकते हैं। तो मैं इस अकाउंट में अपनी सब्सिडी नहीं चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब इसके बाद मैं यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी होगी और इसके बाद में आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर सभी फॉर्म भर चुका हूँ। इसके बाद में आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में यहाँ पर mobile banking, SMS banking, missed call banking, आप इन्हें यूज़ करना चाहते हो तो आपको इन तीनों पर टिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी डिटेल को रिव्यू कर लेना है सही से। आप यदि कुछ गलती कर देते हैं तो आप यहाँ पर उसमें सुधार कर सकते हैं। इसके बाद में आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ओटीपी उस नंबर पर आएगा जो आपका आधार कार्ड से लिंक है। तो ओटीपी आ चुका है, मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ।
देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने ओटीपी डाला तो यहाँ पर देखिए मैं मुझे कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर मिल चुका है। तो मेरा जो है अकाउंट यहाँ पर बन चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है और कस्टमर आईडी डालनी है और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और आपने जो नंबर रजिस्टर्ड किया था उस नंबर को आपको यहाँ डालना होगा और इसके बाद में आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में आपको अपना चार अंकों का कोई पिन बनाना होगा। पिन बनाने के बाद में आपको यहाँ पर सेट एम पिन पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में फिर से आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करना होगा और सबमिट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में देखिए रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है और जो आपने पिन बनाया था वो पिन आपको यहाँ पर डालना होगा। पिन डालते ही आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने अकाउंट को बना सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि इसमें पैसे कैसे डालें। आप पैसे अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर जमा कर सकते हैं अपने अकाउंट में। आपके क्षेत्र में जहाँ भी पोस्ट ऑफिस है वहाँ जाकर आप डायरेक्टली पैसे जमा कर सकते हैं या आप ऑनलाइन अपने अकाउंट में पैसे डलवा सकते हैं। और यहाँ पर व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक कर कर आप अपने स्टेटमेंट देख सकते हैं। यहाँ पर जो भी ट्रांजैक्शन होंगी वो नीचे आ जाएंगी और इसके बाद में आप इससे रिचार्ज भी कर सकते हैं। पे बिल पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पर कुछ बिल भरना चाहते हो तो आप बिल भी भर सकते हैं और मोबाइल रिचार्ज भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आप यहाँ से ही सब कर सकते हैं।
पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर सेंड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको फंड्स ट्रांसफ़र पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में यहाँ पर आपको बेनिफिशरी ऐड करना होगा। इसके बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाएंगे। अब सबसे पहले जिसके अकाउंट में आप पैसे भेजना चाहते हो सबसे पहले आपको ये देखना होगा उसका Bank account किस टाइप का है। यदि उसका Bank account IPPB account है, यानी कि जो आपका अकाउंट वही उसका अकाउंट है जिसके में आप पैसे भेजना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको IPPB account पर क्लिक करना है। और यदि कोई दूसरा बैंक है, Punjab National Bank, State Bank of India, कोई अदर्स बैंक है, तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा सबसे ऊपर account number plus IFSC code. इसके बाद में उसका नाम डालना है जिसके बैंक में आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो बेनिफिशरी नेम में, और इसके नीचे आपको अकाउंट नंबर डालना है और फिर से एक और बार अकाउंट नंबर डालना है और बैंक का आपको आईएफएससी कोड डालना है। इसके बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर दोगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको अमाउंट में उतनी अमाउंट डालनी है जितनी आप भेजना चाहते हो और रिमार्क में आप कुछ भी डाल सकते हैं।
और इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब इसके बाद में देखिए यहाँ पर लिखा आ गया है amount can not be greater than available balance. इसका मतलब यह है कि अभी मेरे अकाउंट में पैसे नहीं हैं, इस बारे में ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इसी तरीके से आपको ट्रांसफ़र करने हैं किसी दूसरे के Bank account में। सर्विस में आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आप नॉमिनी भी अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर नॉमिनी का आपको यहाँ नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और रिलेशन डालना है, जिसको भी आप अपना नॉमिनी बनाना चाहते हो, father, mother, wife, husband, son, आप किसी को भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप सिलेक्ट कर कर जिसको आप नॉमिनी बनाना चाहो आप बना सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ एड्रेस देना होगा और इसके बाद में अपडेट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नॉमिनी आपके अकाउंट में अपडेट हो जाएगा। अब इसके बाद में यदि आप अपना पैन कार्ड अपडेट करना चाहते हो तो इसे भी आप अपडेट कर सकते हैं। अब इसके बाद में ईमेल आईडी भी यहाँ पर आप अपडेट कर सकते हैं। और यहाँ पर एक अपलोड का ऑप्शन है सबसे नीचे, यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। आप आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और इसके बाद में ब्राउज़ पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद में जो आपका आधार कार्ड है उसका फ्रंट फोटो खींचकर आपको अपलोड करना है अपने आधार कार्ड का और अपलोड पर क्लिक कर देना है। और आपको एक बात का ख्याल रखना है कि उसका साइज़ पाँच एम बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। इसी तरह से आप वोटर आईडी कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए यहाँ पर टोल फ्री नंबर दिया गया है 155299, इस पर कॉल कर कर आप कस्टमर केयर से जानकारी ले सकते हैं।
तो देखा दोस्तों अपने इस तरीके से आप अपना पोस्ट ऑफिस में Bank account खोल सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली video में, अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, thanks for watching.